आपको कौन से डॉक्यमेंट्स की जरूरत पड़ती है कुरोशिय कंट्री के लिए आपको सबसे पहले आपका पासपोर्ट चाहिए जिसकी मिनिमम वेलेटी कम से कम दो साल हो तो ये बहुत ही अच्छा होगा क्योंकि आज करन्ट सेनारियो चल रहा है तो उसमें आपका वर्ट पर्मिट आने में ही तीन से चार मेने लग रहे हैं और उसके बाद आप वेलेटी अगर दो साल लखेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा आपका जो दूसरा डाक्यूमेंट आएगा वो है PCC with Apostle PCC Apostle कहा होती इसके लिए मैंने अपना पेले ही एक वीडियो बना रखा है फिर भी मैं आपको शॉर्ट इन शॉर्ट बताता हूं कि अगर आपको आपकी PCC को Apostle कराना है चाहे वो SSP Office की हो चाहे वो Passport Office की हो उसका Apostle अपोस्टाइल दिल्ली में होता है और उसका खर्चा मातर 134 रुपे ही आता है अगर हाँ यह है कि SSP Office की आप PCC को Apostle कराएंगे तो उसको पहले आपको अटेस्टेट कराना पड़ता है तो उसका 100-100 रुपे और खर्चा आ सकता है आता ही है और आपका तीसर में और आपका पांच वा डाक्यूमेंट रहेगा आपका वर्किंग वीडियो अगर आप स्कील बढ़त में जा रहे हैं जैसे आप टाइल में सब्सक्राइब में या जो भी आप ले लो कंट्रक्शन फिल्ल में टाइल में अगया आप का ब्रिक लेयर हो गया कारपेंटर आ आप अपने मोबाइल पर आपका वर्किंग वीडियो बनाईए और उसको सेव करके रखिए और आपका पांचवा डाकुमेंट लगेगा आपका एक आपका पासपोर्ट हो गया दूसरा आपका PCC भी पोस्टायल हो गया तीसरा आपका हो गया वाइड बैक्राउंड फोटो च आपको मस्ट में आपका ड्राइविंग लाइसेंस लगेगा याने आपके प्रोफेशन के साब से आपके दस्तावेज हो सकता है कम भी हो सकते हैं और ज्यादा भी हो सकते हैं बाकि यह पांच से छे डॉकुमेंट्स आपको रखना है अगर आप फूट डिलेवरी में जा र अगर आप उनसे भी आपका वर्क पर्मिट अपलाई करने के लिए कहेंगे तो यह आपको पांच से छे दस्तावेजों की जरूरत पड़ेगी इसके बिना आपका वर्क पर्मिट अपलाई नहीं हो सकता यह वर्क पर्मिट के लिए मस्ट चीजे हैं और आपका वर्क पर्म झाल झाल